Welcome to Text Galaxy, keep watching keep learning. UP triple S C मुख्य सेविका 2022 के प्रैक्टिस सेट चैनल पर स्टार्ट हो चुके हैं। लेखपाल की सफलता के बाद अब मुख्य सेविका में अच्छा स्कोर करने का समय आ चुका है। चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आपका कोई भी प्रैक्टिस सेट ना छूटे। आज के प्रैक्टिस सेट में हम इतिहास के सिंधु घाटी की सभ्यता एवं वैदिक संस्कृति के महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। सिंधु सभ्यता स्थल मोहनजोदाड़ो का खोजकर्ता किसे माना जाता है? Rakhal Das Banerjee. Correct answer A होगा। सिंधु सभ्यता के मोहनजोदाड़ो स्थल की खोज राखाल दास बनर्जी ने 1922 में तथा हड़प्पा की खोज दयाराम साहनी ने 1921 में किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी मूर्ति थी? नृत्य करती हुई बालिका। करेक्ट आंसर बी होगा। सिंधु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना नृत्य करती हुई बालिका की मूर्ति है जो कांसे से निर्मित है। यह मूर्ति मोहनजोदाड़ो से प्राप्त हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोरतुगुई सिंधु घाटी सभ्यता स्थल किस देश में है? अफगानिस्तान। करेक्ट आंसर सी होगा। सुरतुगुई एवं मुंडीकाक सिंधु घाटी से संबंधित पूरा स्थल है जो वर्तमान अफगानिस्तान में स्थित है। वर्तमान में तीन देशों में हड़प्पा सभ्यता का विस्तार है, भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता अनार्य सभ्यता थी क्योंकि यह एक शहरी सभ्यता थी। करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता में गढ़ किसके लिए जाना जाता था? वहां उच्चतर वर्ग के लोग बसते थे। करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट है, हड़प्पा सभ्यता के एक हिस्से लोथल की खोज किसने की थी? S R Rao. Ahmedabad जिले गुजरात के सरागवाला ग्राम से 80 किलोमीटर दक्षिण में भोगवा नदी के तट पर स्थित लोथल की सर्वप्रथम खोज डॉक्टर एस आर राव ने उन्नीस सौ चौवन में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित सैंधव स्थलों में कौन सा स्थल उत्तर प्रदेश में स्थित नहीं था? दधेरी। करेक्ट आंसर डी होगा।
दधेरी परवर्ती हड़प्पीय स्थल था जो पंजाब के लुधियाना जिले में, जबकि हुलास उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले में, आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले में तथा मांडी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर जिले में स्थित सैंधवकालीन स्थल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य सभ्यता में मनुष्य के जीवन के आयु के आरोही क्रमानुसार निम्नलिखित चरणों में कौन सा विकल्प सही है? ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ, संन्यास। करेक्ट आंसर ए होगा। हिंदू धर्म में मानव जीवन को चार अवस्थाओं में विभाजित कर आश्रम व्यवस्था का प्रावधान किया गया है। हिंदू धर्मशास्त्रों में मनुष्य की आयु सौ वर्ष मानकर प्रत्येक आश्रम में निर्मित 25-25 वर्ष की अवधि निर्धारित किए हैं। यथा ब्रह्मचर्य के लिए आरंभिक अवस्था से 25 वर्ष तक गृहस्थ के लिए, 25 वर्ष से 50 वर्ष तक वानप्रस्थ के लिए, 50 वर्ष से 75 वर्ष तक संन्यास के लिए, 75 वर्ष से 100 वर्ष तक जबालोपनिषद में सर्वप्रथम चारों आश्रमों का उल्लेख मिलता है। गृहस्थ आश्रम को सर्वोच्च माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजातीय सभा सामान्य रूप से जनजातीय सरदार मुखिया के चुनाव में शामिल होती थी? समिति। करेक्ट आंसर ए होगा। ऋग्वेद में समिति का नौ बार उल्लेख मिलता है। समिति को विश्व अथवा जनसाधारण की आवाज अभिव्यक्त करने वाली संस्था कहा गया है। राजा जनजातीय सरदार के मुखिया के निर्वाचक एवं पुनर्निर्वाचक में इसका महत्वपूर्ण योगदान था। नेक्स्ट है, असतो मा सद्गमय का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ हुआ है? ऋग्वेद। करेक्ट आंसर बी होगा। ऋग्वेद एक संहिता है जिसमें दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस सूक्त, इसी में सर्वप्रथम असतो मा सद्गमय का उल्लेख हुआ। ऐतरेय एवं कौशिकी ऋग्वेद के उपनिषद हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना थी? प्रकृति। करेक्ट आंसर ए होगा। नेक्स्ट है, कौन सी सामाजिक प्रथा केवल ऋग वैदिक काल की प्रतीक सिंबल है? दहेज प्रथा। करेक्ट आंसर डी होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से उपनिषद किसकी व्याख्या करता है? आर्यों के दर्शन और सिद्धांतों की। करेक्ट आंसर बी ए होगा। नेक्स्ट है, सबसे प्राचीन उपनिषद किसे माना जाता है? Chandogya Upanishad. Correct answer A होगा। नेक्स्ट है, शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण के ब्राह्मण मूल पाठ हैं यजुर्वेद। करेक्ट आंसर बी होगा।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।